नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ये जो पर्टिकुलर न्यूज आर्टिकल है, देखिए इसका टाइटल देखिए, depressed Putin orders nuclear evacuation drill, moves family to secret city in Serbia. अब ये यहाँ पे सर्बिया लिखा हुआ है, कई जगहों पे आपको साइबेरिया लिखा हुआ नजर आएगा। देखिए पुतिन की जो एक्सटेंडेड फैमिली है, अब उसके क्रेडेंशियल्स में हम नहीं जाते कि उनका किससे अफेयर चल रहा है, कौन उनकी डिवोर्स्ड वाइफ है, उनके कितने बच्चे हैं, बट अपनी फैमिली को उन्होंने रिलोकेट किया है। तो साइबेरिया में एक अंडरग्राउंड बंकर में अपनी फैमिली को रिलोकेट किया है और कुछ लोगों को स्विट्जरलैंड के एक प्लश रिजॉर्ट में यहाँ पे रिलोकेट कर दिया है व्लादिमीर पुतिन ने। अब उनकी डिटेल्स प्रॉपर तरीके से अवेलेबल है नहीं, और at the same point of time Vladimir Putin ने एक Nuclear Evacuation Drill order की है। क्या है ये Nuclear Evacuation Drill? जब आपके ऊपर कोई न्यूक्लियर अटैक होने का इमिनेंट खतरा हो तब ये Nuclear Evacuation Drill कराई जाती है, ताकि पहले से ही ऑपरेशनल रेडीनेस रहे, पहले से ही जो बड़े-बड़े लीडर्स हैं, जो भी आर्मी है, जो भी देश के लोग हैं, वो तैयार रहें कि हाँ भाई अगर कल की डेट में न्यूक्लियर अटैक हो जाता है तो हम ये ये करेंगे, और ये ये करने की परमिशन, मतलब ये ये करने की जो प्रैक्टिस है उस प्रैक्टिस को यहाँ पे ड्रिल कहा जा रहा है कि अटैक हुआ नहीं है लेकिन हम ये समझेंगे कि अटैक हो गया और उस अटैक के समय पर हम क्या करेंगे, उसके लिए कराई जाती है Nuclear Evacuation Drill. जैसे सबमरीन बेस्ड अगर बहुत सारी आप मूवीज देखोगे तो एकदम से कोई ड्रिल हो जाती है, तो ड्रिल मतलब कल की डेट में अगर ऐसा हो जाए तो उस केस में हम कैसे रिकॉर्ड रिस्पॉन्ड करेंगे, उसकी प्रैक्टिस करने को ही यहाँ पे ड्रिल कहा जाता है। अब ओवरऑल चूंकि यहाँ पे व्लादिमीर पुतिन ने अपनी फैमिली को एक nuclear bunker में रिलोकेट किया है तो यहाँ पे सबको डर लग गया है। इनफैक्ट व्लादिमीर पुतिन की जो टॉप आर्मी जनरल से रिपोर्ट ये तक बोलती है कि उनको तक ये डर लग गया है कि भाई ये व्लादिमीर पुतिन एक्चुअली में करने की कोशिश क्या कर रहा है। कुछ लोग व्लादिमीर पुतिन को इस समय पे बहुत हद तक डिप्रेस्ड बता रहे हैं, कुछ लोग बता रहे हैं कि एकदम से नाराज हो जाते हैं वगैरह वगैरह, बहुत प्रकार की बातें यहाँ पे बोली जा रही है। देखिए ओवरऑल ये जो व्लादिमीर पुतिन का प्लान रहा है यूक्रेन के अंदर, बहुत हद तक ये फेल हो चुका है। बहुत हद तक व्लादिमीर पुतिन जो करने की कोशिश कर रहे हैं वो कर नहीं पाए हैं। उनको लगा होगा कि वो यूक्रेन के अंदर घुसेंगे, यूक्रेन को बहुत हद तक सब्जुगेट कर देंगे, दबा देंगे यूक्रेन को, ऐसा यहाँ पे हो नहीं पाया। यूक्रेनियंस ने बहुत जबरदस्त रिस्पॉन्स दिया है, बिल्कुल नाको चने चबवा दिए रशिया को। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वॉर में यूक्रेन जीत रहा है, जीत रशिया ही रहा है, यूक्रेन को हैवी लॉसेस हैं, ठीक है ना, बहुत बुरे हालात हैं यूक्रेन के, रशियन आर्मी शेलिंग कर रही है, यूक्रेन के लोग आप कह लो कि बिल्कुल कुत्ते बिल्लियों की तरह मर रहे हैं। मैं ऐसा शब्द इस्तेमाल नहीं करना चाहता, Ukraine is on the back foot. लेकिन अब आप ये भी तो देखो कि यूक्रेन की मिलिट्री से 10 गुना ज्यादा ताकतवर थी रशिया की मिलिट्री, तो अपने से 10 गुना ज्यादा ताकतवर मिलिट्री को नाके चने चबवा देना, ये यूक्रेनियंस ने एक बहुत बड़ा काम यहाँ पे किया हुआ है। उनके जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, उन्होंने नेशनलिज्म की भावना के चलते पूरे देश को जोड़ दिया है।
बहुत से लोगों की जान गई, लेकिन फिर भी वो रशिया के सामने पूरी तरीके से झुक नहीं रहे। तो नो डाउट यहाँ पे अब व्लादिमीर पुतिन बैकफुट पे आ गए। बैकफुट पे क्यों आ गए? क्योंकि समझिए पूरी दुनिया भर के सैंक्शंस लग गए रशिया के ऊपर। रशिया के अंदर चाहे बिजनेस लीडर हो, चाहे एक आम आदमी हो, हालत खराब है, चाहे उनके टॉप पॉलिटिशियंस हो, मिलिट्री के लीडर्स हो, सबके दुनिया भर में एसेट सीज हो गए, इतने भयंकर सैंक्शंस लगे हुए हैं। तो कहीं ना कहीं गुस्सा पुतिन के अगेंस्ट रशिया में फैल रहा है। लोगों के अंदर तो गुस्सा है ही, जो रूलिंग एलीट होगी वहां पे भी डेफिनेटली लोग पुतिन से नाराज होंगे, क्योंकि ज्यादातर लोग इस प्रकार की लड़ाइयां चाहते नहीं है, इस प्रकार की अनस्टेबिलिटी, इस हिसाब के सैंक्शंस वो चाहते नहीं। और इस हिसाब के सैंक्शंस रशिया के ऊपर लगा दिए हैं कि भाई रशिया की इकोनॉमी लिटरली क्रिपल कर रही है। अब अकेले इंडिया और चाइना के तेल खरीदने से थोड़ा ना पूरी की पूरी रशियन इकोनॉमी चल जाएगी भाई। ओवरऑल जो ट्रेड रिलेशंस थे रशिया के साथ मेंटेन कर पाना यहाँ पे मुश्किल हो रहा है। तो अब रशियन प्रेसिडेंट को अपनी लीडरशिप को यहाँ पे प्रूव करना है। बहुत सारी और हैफाजर्ड न्यूज निकल के आ रही है। कोई बोल रहा है कि व्लादिमीर पुतिन को कोई बहुत टर्मिनल इलनेस है, कोई बोल रहा है उसको कैंसर है। इनफैक्ट एंजेला मर्कल ने 2014 में बोला था कि व्लादिमीर पुतिन तो एक अलग ही दुनिया में रहता है। इमैनुअल मैक्रॉन जब रिसेंटली व्लादिमीर पुतिन से मिले, वो बोल रहे हैं कि भाई बहुत ज्यादा रिजिड कैरेक्टर हो गया है। अब एक पर्टिकुलर लीडर के पर्सनल इंस्टेबिलिटी के चलते अगर कोई बहुत बड़ी क्राइसिस फैल जाए, वो भी दुनिया के लिए इशू की बात हो सकती है, खासकर रशिया जैसी कंट्री का हेड जिसके पास सबसे ज्यादा न्यूक्लियर वेपन्स है पूरी दुनिया में। तो आगे आने वाले समय में पुतिन का कुर्सी पर से हटना तय है। कुर्सी पर बैठे रहने का चांस पुतिन का केवल एक है कि कल की डेट में या तो वो पूरा यूक्रेन कब्जा लें या यूक्रेन को अपने घुटने पर टिका दें, गिरा दें। अब यूक्रेन अपने घुटने पे गिर नहीं रहा। इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स ने ये कहना शुरू कर दिया है कि व्लादिमीर पुतिन से यहाँ पे एक बहुत बड़ी गलती हो गई है, एक हैवी जियो स्ट्रेटेजिक मिस्टेक की है यहाँ पे व्लादिमीर पुतिन ने। नीच अब पीछे जाने का उनके पास कोई रास्ता नहीं। अगर यहाँ पे रशिया वॉर रोक देता है तो स्ट्रेटेजिकली यहाँ पे रशिया की एक डिफीट मानी जाएगी, भले ही यूक्रेन का ज्यादा नुकसान हुआ है, लेकिन रशिया की डिफीट मानी जाएगी। रशिया के ऊपर से एकदम से सैंक्शंस हटने वाले हैं नहीं। रशिया के अंदर व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट जो अपोजिशन है वो बढ़ता ही रहेगा। तो इस समय पे व्लादिमीर पुतिन अपने फेवर में चीजों को ले आए, ये वो एक ही शर्त पे कर सकते हैं कि वो पूरे के पूरे यूक्रेन को हथिया लें या यूक्रेन के एक मेजर पोर्शन को हथिया लें या फिर यूक्रेनियंस को बिना किसी कंडीशन के सरेंडर करने पे मजबूर कर दें, और वो यूक्रेनियंस यहाँ पे कर नहीं रहे। और ये कहीं ना कहीं दुनिया के लिए एक डेंजरस बात हो जाती है। क्यों? क्योंकि रशिया का प्रेसिडेंट अब उसकी क्या पर्सनल प्रॉब्लम्स चल रही हैं, क्या उसके दिमाग में चल रहा है, किसी को पता नहीं। एक छोटी सी गलती अगर कहीं पे भी न्यूक्लियर बॉम्ब फायर हो जाता है, हालांकि मोस्ट प्रॉब्ली रशिया के अंदर व्लादिमीर पुतिन के लिए एक न्यूक्लियर अटैक को ऑथराइज करना मुश्किल होगा, क्योंकि व्लादिमीर पुतिन को ऐसा करने से पहले अपने टॉप मिलिट्री जनरल से भी बातचीत करनी पड़ेगी। अकेले दम पे वो ऐसा नहीं कर सकते हैं। अगर करेंगे तो डेफिनेटली एकदम से जो टॉप रूलिंग एलीट है वहां पे कुछ ना कुछ फिजर्स देखने को मिल सकते हैं क्रेमलिन के अंदर।
तो अब यहाँ पे ईगो को शांत करने वाली बात हो गई। देखिए यूक्रेनियंस के लिए मैं ईगो नाम का शब्द इस्तेमाल नहीं करूँगा, वो तो अपने ऑनर को डिफेंड कर रहे हैं। वोलोदिमीर जेलेंस्की अपनी कंट्री को डिफेंड कर रहे हैं। बहुत सारे लोग वोलोदिमीर जेलेंस्की को भी क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि सबमिट क्यों नहीं कर देते हो, इतनी लड़ाई हो रही है, इतना तुम्हारा नुकसान हो रहा है। और जो स्पिरिट यहाँ पे यूक्रेनियंस ने दिखाई है वो अनइमेजिनेबल है। रशिया ने तो इसको इमेजिन भी नहीं किया था। बर्दियांस्क नाम के शहर पे जिसको रशिया ने कब्जा लिया, वहाँ पे ऑर्थोडॉक्स प्रीस्ट्स चर्च से बाहर निकल आए और यूक्रेन के ब्लू और येलो फ्लैग के साथ परेड करने लगे रास्ते में। इरिस्पेक्टिव ऑफ the fact कि उस इलाके पे अब रशिया का कंट्रोल हो चुका है, वो अगर फ्लैग लेके बाहर निकलेंगे रशियंस उनको गोली मार सकते हैं, इसके बावजूद वो सड़कों पे निकले, परेड कर रहे हैं और रशिया को डिफियांस दिखा रहे हैं। एक ट्रक जिसमें रशियन सोल्जर्स भर के जा रहे थे, उसको एक यूक्रेनियन सोल्जर्स ने ग्रेनेड, रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड से मारा, पूरा का पूरा ट्रक उड़ गया, सारे रशियन सोल्जर्स सामने मर गए। तो नो डाउट इस प्रकार की चीजों ने यूक्रेनियंस की स्पिरिट को दिखाया है। और यूक्रेनियंस डॉनबास के इलाके में लंबे समय से जंग लड़ रहे हैं, 2014 से जंग लड़ रहे हैं, तो उनको ठीक ठाक जंग की आदत हो चुकी है। तो ऐसे केसेस में रशिया भले ही यूक्रेन को हरा तो रहा है यहाँ पे, लेकिन उनकी स्पिरिट नहीं तोड़ पा रहे हो। जिन लोगों की आप स्पिरिट नहीं तोड़ सकते हो उनको आपने हराया, ये आप कभी बोल नहीं पाओगे जिंदगी में। ऊपर से बैक एंड से यूएस ने फोर्सेस भले ही नहीं भेजी हैं, लेकिन अपने मेड ड्रोन्स जरूर भेज दिए हैं। वो ड्रोन्स भी रशियन कमांड पोस्ट के ऊपर बम बरसा रहे हैं। तो हालात इस समय पे बहुत खराब हो रहे हैं। रशियन प्रेसिडेंट के ऊपर आ रहा है प्रेशर। इस समय पे व्लादिमीर पुतिन का थॉट प्रोसेस सोचो, वो बीच में फंस गया है। उसको अपनी कुर्सी बचानी है, कुर्सी बचाने के लिए उसको यूक्रेन को सब्जुगेट करना है, यूक्रेन यहाँ पे सब्जुगेट हो नहीं रहा। व्लादिमीर पुतिन के अगेंस्ट इंटरनेशनल अपोजिशन तो बढ़ा ही हुआ है, डोमेस्टिक अपोजिशन भी बढ़ रहा है, उसके लोग और उसके खुद के कैबिनेट मंत्री उसके अगेंस्ट हो रहे हैं। अब इस बीच में आनन फानन में सनक में कोई गलत स्टेप ना ले ले वो, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। बातचीत करनी जरूरी है, लेकिन अब बातचीत की बातें तो पिछले कई महीनों से हो रही हैं, इनफैक्ट पिछले तीन हफ्तों से तो बहुत हो रही हैं, लेकिन किसी भी प्रकार की बातचीत होती नजर नहीं हो पा रही है। 25 दिन हो चुके हैं, जंग जारी है। Let's see यहाँ पे क्या होता है। एक व्यू पॉइंट था जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया। Thank you for watching friends, I hope कुछ ना कुछ यूजफुल आपको यहाँ पे जानने को मिला हो। Have a great day, good bye, ध्यान रखिए अपना, पढ़ते रहिए।